नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है ऋचा चुटानी, मैं एक टैरो कार्ड रीडर हूँ, न्यूमरोलॉजिस्ट हूँ। तो आज हम जानेंगे कि घर में Negative Energy ना आए और उसके लिए आपको क्या सावधानी बरतनी चाहिए या क्या उपाय करना चाहिए। और अगर आपको लगता है कि आपके घर में Negative Energy आ चुकी है तो उसको पॉजिटिव में कैसे चेंज करें। पहले तो मैं ये कहना चाहूँगी, मैं हमेशा कहती हूँ अपने घर को साफ़ सुथरा रखें। मेन जो आपका गेट है, एंट्रेंस है, उसको भी साफ़ सुथरा रखें और सिर्फ मेन गेट को नहीं, पूरे घर को साफ़ सुथरा रखें। और घर में Negative Energy ना रहे इसलिए आप जो है अपने पानी में, जैसे पोछे का पानी होता है उसमें या तो सेंधा नमक डाल के घर, पूरे घर में पोछा लगाएं, या अगर आप नहीं लगा सकते तो घर में सेंधा नमक थोड़ा सा छिड़क दें। या आप जैसे बाथरूम होता है ना, आपका वॉशरूम होता है, उसमें कांच के बोल में आप सेंधा नमक, रॉक सॉल्ट उसको रख लें और हर हफ्ते उसको चेंज करें। अगर आप हफ्ते हफ्ते चेंज नहीं कर सकते तो आप जो है महीने में जैसे फुल मून होता है ना, उस दिन आप उसको चेंज करके अपने बाथरूम में रख सकते हैं। तो इससे जो है आपके घर में Negative Energy नहीं आएगी। दूसरा मैं ये कहना चाहूँगी कि जैसे आप घर के बाहर हमेशा तोरण लगा के रखें और साफ़ सफाई, ये तो मैं हमेशा ही कहती हूँ, पर शाम को या दिन में सुबह कभी भी दिन में एक बार आप कैंपर यानी कपूर ज़रूर जलाएं। उससे जो है आपके घर का वातावरण सुगंधित होता है। और फ्रेश फ्लावर, जैसे हम नकली पॉट्स में लगाते हैं ना, नकली फ्लावर पॉट में हम नकली फ्लावर्स लगाते हैं, उससे ज़्यादा अच्छा है कि आप फ्रेश फ्लावर्स घर में लगाएं। उससे जो आपका एनवायरनमेंट, आपकी सोच भी बदलेगी। और हमेशा जो है घर में कहते हैं ना, लड़ाई झगड़े का माहौल ना रखें, प्यार से रहें और हो सके तो अपने घर में रोशनी ज़्यादा से ज़्यादा रखें। मैं ये नहीं कहती कि सारा बिजली का बिल बढ़ाइए, पर हाँ शाम को संध्या के टाइम थोड़ा रोशनी रखें। और ख़ासकर मेन गेट की, जैसे एंट्रेंस की आपकी जो भी है, मेन गेट है या सीढ़ियाँ हैं जो भी है, या बालकनी की छोटी-छोटी लाइटें ज़रूर ऑन करें। घर में शाम के समय थोड़ा रोशनी करके रखें और दिन में पूरा दिन बिल्कुल अंधेरे में ना रहे, थोड़ी सी रोशनी रखनी चाहिए। और पेड़ पौधे और घर में तुलसी का पौधा ज़रूर रखें। ये कुछ चीज़ें हैं जैसे जिससे आपके घर में जो है Negative Energy नहीं आएगी। तो अब हम मिलेंगे अगली बार। नमस्कार दोस्तों।